रामायन में सबसे सुन्दर, भगतों सुन्दर कांड है, श्रीहनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर मासीतार को खोचते खोचते श्रीहनमान जी, अंगत जाम मन्त जी और अन्यवीर सागर तक पर आपोंचे जामबंत के याद बिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुरसा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुए श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुर्सा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते हनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जो ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोकर उनसे उद्ध करने लगती है मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई अनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भीतर हनुमत आई अखियां फिर चोंधाई है सीया मा का पता न पाई सीया मा का पता न पाई तैरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है नामायन में सभ से संदक भगतो संदर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है रामायन में सभ से संदे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना कुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीशन को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्रिका देकर उनका संदेश लेते हैं और मा सीता से वातसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते ही मा सीता की अनुमती लेकर वो बगया से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राख्षसों से भेंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है सीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आ जाते हैं तेल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँच में आगती लगवाए अनुमत ने भी राम बोलके सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो बगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर उन तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीला आउता करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर श्री हनुमान जी ने जै जै श्रीराम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्रीराम बोलते जाते उधर लंका में ठाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कोटिया को छोड सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूप उनकी चूड़ा मणी लेकर जय श्री राम का उद्धोश करते हुए रामा दल में लौट आते हैं प्रभु श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुंची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना शिरी राम ने अगनी बान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने और ये उपाय थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर परसे तूटो बंधवाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर जुण तो सुन्दर कान है शीहन्मत की लीला आउता करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुँची रावन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रावन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है दोनों योध्धाओं में घंगोर भयन कर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विवीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुषेण को लियाए वैद्य जी के बतायनु साल श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर हिमालय परवत श्रंकला से संजीवन बूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तों सुन्दर गान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भगतों और रावन का अंतकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रत्नों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीशन के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध्वे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पतीने हसी उडाई आखों आसु भर आई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सबको करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों वस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दें श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दें रामायन में सबसे टाहित की लीलाओं was. सुन्दें